रुक कर लेते हैं भुपाल का यहाँ पर एक बार फिर से दिन दहाड़े फाइरिंग का मामला सामने आया है कोईफिजा इलाके में फाइरिंग हुई है कोईफिजा इलाके में यह फाइरिंग हुई है युवक को घर में खुसकर गोली मारी गई है आपसी विवाद के चलते युवक को घर में घुसकर गोली मार दी गई और युवक गंभीर उपसे घायल है उसके हालत गंभीर बताई जा रही है गटना का CCTV पुटेज भी सामने आया है और फिलहाल पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है तो इस वक्त की बड़ी चले और जानकारी के लिए सीधे रुक कर लेते हैं भोपाल का हमारी संबादाता हरफीत कोहरीन इस वक्त लाई जुर चुकिए हरफीत भोपाल में आखिर क्या हो रहा है बीते दिनों हमने देखा कि दिन दाहारी किस तरह से ये वक्त तमंचा लहरा रहा था लोगों को रोक क्या है क्या ऐसा विवाद था कि घर में गुसकर गोली मार दी गए और यूवक कि स्थित्या भी कैसी है अब बिल्कुल जैसा कि आपने सवाल किया कि आखिर राजधानी भोपाल में ये क्या हो रहा है तो अपने दर्चकों को हम बताना चाहेंगे कि राजधानी भोपाल मे जो बदमाश है वो पुलिस को ही चिनौती देते नजर आ रहे हैं और ऐसा ही एक मामला देरात कोहे फिजा में सामने आया है जब चालिस मामलों में निगरानी शुदा बदमाश ने अपने साथियों के साथ मिलकर अलाके के एक फ्लाट में रहने वाले गोलु शफीक के घर में घुसकर उसे गोली मारी है यह जो आरोपी है इसमें फिरोज बाबा शोहिव अन्ना शहीद इटार सी आदिल दानिश हैं इन पर चालिस से जादा मामले हैं यह लाके के निगरानी शुदा बदमाश है इनका गोलु शफीक के साथ कुछ विवाद हुआ था जिसके बाद ये देर रात उसके घर पहुँचे हैं आरोपी नहीं लगे हैं यानि आरोपी फरार हैं दावाद जरूर पुलिस कर रही है लेकिन समझा जा सकता है कि निगरानी शुदा बदमाश और वो भी इस तरह घर में घुसकर गोली मारकर किसी शक्स को घायल कर देते हैं चलिए देखते हैं अभी तक बदमाशू के गिरफतारी नहीं हो पाई है देखते हैं कब तक गिरफतार होते हैं आरोपी और उसके बाद क्या कुछ खुलासा होता है शुक्रिया परी जानकारी के लिए हर परीद